नमस्कार, आपका हमारे यूट्यूब चैनल में स्वागत है। बता दूँ कि मैं अभी अमर उजाला के अखबार के न्यूज़ चैनल पे आया हुआ हूँ और यहाँ से मैं आपको बताने के बताने का प्रयास करूँगा कि अभी जो वर्तमान में एग्ज़ाम चल रहा है यूपीएसआई का, ठीक है, जिसका जो कट ऑफ है वो एक्सपेक्टेड कट ऑफ क्या रहने वाला है वो मैं बताऊंगा। उससे पहले मैं बता दूं, अगर आप हमारे चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके bell icon को प्रेस करना ना भूलें, ताकि आने वाले जितने भी सारे आगामी सरकारी परीक्षाएं हों, वो चाहे एसएससी के एग्ज़ाम्स हों, रेलवे के एग्ज़ाम्स हो, बैंकिंग के एग्ज़ाम्स हो, आपका उत्तर प्रदेश के एग्ज़ाम्स हो, बिहार के एग्ज़ाम्स हो, झारखंड के एग्ज़ाम्स हो, इसके अलावा यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन यानी यूपीएससी के एग्ज़ाम्स हो, सारे एग्ज़ाम्स की जानकारी हमारे चैनल ExaMania NotiBox की ओर से दी जाती है। तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके bell icon को प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो नमस्कार, मैं हूं सोनू और चलिए स्टार्ट करते हैं कि अमर उजाला की ओर से क्या है इसमें कुछ ख़ास और कब इसका जो UPSI का जो कट ऑफ है वो कितना रहने जा रहा है, इसका हम अनुमान इस वीडियो के माध्यम से लगाने जा रहे हैं। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए, सबसे पहले UPSI एग्ज़ाम में लिखा पिछली दारोगा भर्ती का क्या रहा था कट ऑफ, ठीक है, इसके बारे में हम लोग इस वीडियो के माध्यम से जानेंगे। और साथ ही साथ यहाँ पे क्या कहा जा रहा है, अब की बार कितना रहने की लगाई जा रही है आस, यानी अब कितना कट ऑफ जा सकता है, यह सब जानेंगे इस वीडियो में। तो चलिए वीडियो को आगे और जानते हैं और इसमें क्या है कुछ खास। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे जो बताया जा रहा है, सार में अगर देखें तो लिखा उत्तर प्रदेश पुलिस में एसआई समेत कई पदों पर होने वाली भर्ती की लिखित परीक्षा 12 नवंबर से शुरू की जा चुकी है। यह एग्ज़ाम 2 दिसंबर 2021 तक कई चरणों में पूरे कराए जाएंगे। तो 12 नवंबर से स्टार्ट हुआ और चलेगा कब तक, 2 दिसंबर 2021 तक चलेगा। इस परीक्षा के लिए अभ्यर्थियों को तीन अलग-अलग पालियों में एग्ज़ाम देने के लिए बुलाया जा रहा है, यानी प्रथम पाली, द्वितीय पाली और तृतीय पाली। ये तीन पालियों में जो है अभ्यर्थी जाकर एग्ज़ाम दे रहे हैं। इसमें अगर विस्तार से चर्चा करें तो हम पाते हैं कि उत्तर प्रदेश में सब इंस्पेक्टर यानी एसआई, प्लाटून कमांडर, पीएसी व अग्निशमन द्वितीय अधिकारी के कुल देख लीजिए कितना पोस्ट है, 9534 पदों पर होने वाली भर्ती की लिखित परीक्षा की शुरुआत जो है वो 12 नवंबर 2021 से हो चुकी है। यह परीक्षा 2 दिसंबर तक कई चरणों में संपन्न कराई जाएगी। ठीक है, आगे देखिए, इस एग्ज़ाम के लिए पंद्रह जिलों में परीक्षा केंद्र बनाए गए हैं। इस सभी एग्ज़ाम सेंटर्स में कुल चौवन पालियों में अलग अलग प्रश्न पत्रों के साथ परीक्षा पूरी कराई जाएगी। यूपीएसआई समेत कई अन्य पदों के लिए आयोजित की जाने वाली इस भर्ती के लिए आयोजित की जाने वाली परीक्षा के कई चरण अब तक पूरे हो चुके हैं। जल्द ही पूरी पारदर्शिता के साथ सभी फेज की परीक्षाओं परीक्षाओं को पूरा कराकर एग्ज़ाम का रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा। ठीक है, उम्मीद है कि हाल फिलहाल में जो यूपी टेट का एग्ज़ाम होने वाला था, जिसे कैंसिल कर दिया गया चूँकि उसमें पेपर लीक हो गया था, तो इस प्रकार का इसमें कोई गड़बड़ी ना हो, ये हम आशा करते हैं। आगे देखिए क्या कहा जा रहा है। आगे इसमें कहा जा रहा है, अगर आपने इस भर्ती के लिए आवेदन किया है तो अभ्यर्थी भर्ती बोर्ड की आधिकारिक वेबसाइट पर विजिट करके अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है, और देखिए यहाँ पे तो आप देख सकते हैं कि कितना रहा था पिछली भर्ती में कट ऑफ, ये हम लोग इस यहाँ पे देखेंगे। तो देखिए यहाँ पे बताया जा रहा है, ठीक है, यूपी पुलिस भर्ती एवं प्रोन्नति बोर्ड द्वारा वर्ष 2015-16 में आयोजित की गई भर्ती की लिखित परीक्षा में शामिल होने वाले सामान्य वर्ग के उम्मीदवारों का कट ऑफ 332.91 रहा था। सामान्य वर्ग यानी जनरल कैटेगरी में आने वालों का कट ऑफ। इसके अलावा जहां अन्य पिछड़ा वर्ग यानी ओबीसी के अभ्यर्थियों का कट ऑफ 321.25 रहा था और जबकि सामान्य वर्ग का 332.92। वहीं अनुसूचित जाति के उम्मीदवारों यानी एससी शेड्यूल कास्ट कैंडिडेट्स का स्कोर कट ऑफ रहा था दो सौ तिरासी पॉइंट नाइन वन, जबकि अनुसूचित जनजाति यानी शेड्यूल ट्राइब में आने वाले अभ्यर्थियों को परीक्षा में सफल होने के लिए 235.41 अंक लाने पड़े थे। ठीक है, लेकिन यहाँ पे थोड़ा सा मायूस करने वाली खबर ये है कि यहाँ पे देखिए क्या लिखा हुआ है। ऐसे में कुछ एक्सपर्ट का मानना है कि पिछले बार की तुलना में इस बार यह कट ऑफ स्कोर बढ़ सकता है। तो अंततः मैं बताना चाहूँगा कि हम उम्मीद करते हैं उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी जी से कि इस प्रकार का किसी प्रकार का इसमें धांधली वगैरह ना हो और जो भी मेहनती बच्चे हैं उनको सफल कराया जाए, सबसे पहले उनको सबसे पहले प्राथमिकता दी जाए, ठीक है। और साथ ही साथ मैं दोबारा कहना चाहूँगा कि हमारे चैनल को अवश्य ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाले जितने भी सारे आगामी सरकारी परीक्षाएं हैं उसकी, उसका जानकारी मिल सके और bell icon को प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूलें, ठीक है। और यहीं पे मैं अपने वीडियो को समाप्त करता हूँ, ठीक है। जो cut off, expected cut off रहने वाला है वो आप देख लीजिए, थोड़ा बहुत बढ़ सकता है, ठीक है, इस साल। तो ये बात हमेशा ध्यान रखें क्योंकि कंपटीशन जो है अभी काफ़ी ज़्यादा बढ़ा हुआ है। सरकार निजीकरण पर जोर दे रही है, तो निजीकरण के चलते सरकारी वैकेंसियों में कमी आ रही है। तो जब सरकारी वैकेंसियों में कमी आएगी तो ये होना ही है कि कट ऑफ थोड़ा हाई जा सकता है, ठीक है। तो यहीं पे मैं अपने वीडियो को समाप्त करता हूँ। चैनल को अवश्य सब्सक्राइब कर ले, वीडियो पसंद है तो लाइक कर देंगे और दोस्तों को भी शेयर कर देंगे। तब तक के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।